C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा-3 की पर्यावरण अध्ययन की ध्वनि पाठ्यपुस्तक हमारा अद्भुत संसार। पृष्ठ संख्या सैंतालीस। कुछ खोज पेड़ पौधों की। इस पृष्ठ के ऊपरी भाग में कुछ पक्षियों और पशुओं का चित्र है। साथ ही पहाड़ और नदी भी है। इनके पीछे कुछ घर भी बने हैं। तरह-तरह के पेड़ पौधे। गोपू, सिम्मी और राज प्रतिदिन पैदल ही स्कूल जाते हैं। रास्ते में वो सुंदर-सुंदर फूल, पहाड़ और जलधाराएँ देखते हैं। एक दिन गोपू खुश होते हुए ज़ोर से बोला, ये प्रकृति भी बड़ी ही अनोखी है। यहाँ कितनी ही तरह के पेड़ पौधे, पक्षी और जीव जंतु हैं। कितना अच्छा होता कि ये हमें अपनी कहानियाँ सुनाते। सिमी बोली, हाँ, पौधे तरह-तरह के आकार और आकृतियों वाले होते हैं। बहुत छोटे, छोटे, बड़े, झाड़ीदार। राज ने कहा, कुछ पतले और मुड़े हुए तो कुछ सीधे और लंबे हैं। पृष्ठ के निचले भाग में इन्हीं तीन बच्चों का चित्र है, जिनके नाम गोपू, सिम्मी और राज हैं। ये अपने विद्यालय जा रहे हैं और साथ ही चित्र में कुछ पेड़ पौधे भी हैं। पृष्ठ संख्या 48। गोपू ने कहा, कुछ पेड़ पौधों की पत्तियाँ खुरदरी हैं तो कुछ की एकदम चिकनी। इन्हें छूना और सूंघना मुझे अच्छा लगता है। सिमी ने कहा, देखो, इस जामुन के पेड़ की पत्तियाँ थोड़ी मोटी और चमकदार हैं। राज, ये तुम्हारा खास पेड़ है ना? राज ने कहा, हाँ, है तो। तुम्हें इसके छोटे-छोटे सफ़ेद फूल याद है ना? फिर हमने छोटे-छोटे हरे रंग के फल देखे जो बाद में गहरे लाल और जामुनी रंग के हो गए थे। हमने यहाँ पेड़ से जामुनी रंग के पके हुए फलों को तोड़ने का आनंद भी लिया था। सिमी मुस्कुराई और बोली, इन पेड़ों की ठंडी छांव में घूमना अच्छा लगता है। पेड़ों की लकड़ी का एक बड़ा तना और उस पर फैली हुई कई शाखाएँ होती हैं। इन शाखाओं पर पत्तियाँ होती हैं। इनकी जड़ें धरती में बहुत गहराई तक जाती हैं। इस पृष्ठ के निचले भाग में कुछ पेड़ों के चित्र हैं। इनके नाम इस प्रकार हैं। पेड़, आम, नारियल, खेजड़ी, कटहल, बरगद, अमलताश, पीपल और चिनार। पृष्ठ संख्या उनचास।
लिखिए, कुछ ऐसे पेड़ों के नाम लिखिए जिन्हें आप पहचानते हैं। याद कीजिए कि आपने उन्हें कहाँ देखा है। इनमें से किन पेड़ों को आपने अपने घर और स्कूल के आसपास देखा है? झाड़ी। सभी पौधे पेड़ों की तरह बड़े-बड़े नहीं होते। इस सुंदर लाल फूलों वाले पौधे को देखो, इसका पेड़ की तरह बड़ा सा तना नहीं है, गोपू ने कहा, बल्कि इसमें भूरे रंग के कई तने होते हैं, राज ने कहा। इन झाड़ीदार दिखने वाले पौधों को झाड़ियाँ कहते हैं। हमारे घर में तुलसी का पौधा भी एक झाड़ी ही है, सिमी ने बताया। झाड़ियाँ मध्यम आकार के वो पौधे हैं जिनमें कई तने होते हैं। इनकी शाखाएँ धरती के पास ही फैली होती हैं। पृष्ठ के निचले भाग में कुछ पौधों के चित्र हैं। साथ ही इनमें से कुछ पौधे गमलों में हैं। इन पौधों के नाम हैं गुड़हल, गुलाब, तुलसी और मीठा नीम। इसी पृष्ठ उनचास पर ऊपर वाले चित्र में तीनों बच्चे फूलों के साथ हैं। पृष्ठ संख्या पचास। क्या आप जानते हैं जो दालें हम खाते हैं जैसे अरहर, मसूर, मूंग और उड़द, इन सभी में झाड़ियों के ही बीज होते हैं। पृष्ठ के इस भाग में कुछ दालों के चित्र हैं। ये दालें हैं अरहर, मसूर, मूंग और उड़द। लिखिए, कुछ झाड़ियों के नाम लिखिए। क्या आपने यहाँ चित्र में दिखाई गई झाड़ियों में से किसी झाड़ी को देखा है? क्या आप जानते हैं कि आपकी बोलचाल की भाषा में इन्हें क्या कहते हैं? जड़ी बूटियाँ और घास। हमारे घर में टमाटर और पुदीने के पौधे हैं। उनके तने बहुत ही कोमल और हरे हैं, राज ने कहा। मेरी दादी ने मुझे बताया कि जिन पौधों के तने कोमल होते हैं और कभी लकड़ी जैसे सख्त नहीं बनते, उन्हें जड़ी बूटियाँ कहते हैं, गोपू ने बताया। सिम्मी ने घास की ओर दिखाते हुए कहा, इन तरह-तरह की घासों को देखो, इनके तने भी हरे और कोमल हैं। इनकी पत्तियाँ लंबी, पतली और चपटी हैं। पृष्ठ के निचले भाग में एक लड़की का चित्र है जो झाड़ियों को देख रही है। पृष्ठ संख्या इक्यावन। सिम्मी, तुम ठीक कह रही हो। क्या तुम्हें पता है कि घास भी एक तरह की जड़ी बूटी ही है? गोपू ने पूछा। जड़ी बूटियाँ बहुत ही छोटे पौधे होते हैं। इनके तने बहुत ही मुलायम होते हैं और कभी भी लकड़ी जैसे सख्त नहीं बनते। घास भी जड़ी बूटियों का ही एक प्रकार है। घास के पत्ते पतले और चपटे होते हैं और इनके तने खोखले होते हैं। अपने आसपास अलग-अलग तरह की घास देखिए। आपने कितनी तरह की घास देखी है?
जड़ी बूटियाँ। यहाँ पर कुछ पौधों के चित्र हैं। ये हैं पुदीना, टमाटर, धनिया और सरसों। घास। यहाँ पर कुछ घास के चित्र हैं। जंगली घास और उनके नीचे लिखा है जंगली घास। पृष्ठ संख्या बावन। क्या आप जानते हैं? चावल, गेहूँ, बाजरा, ज्वार, रागी आदि जैसे अनाज जो आप खाते हैं बड़ी बड़ी घास के ही बीज हैं। यहाँ पर कुछ पौधों के चित्र हैं। ये पौधे हैं धान, गेहूँ, बाजरा, रागी, ज्वार, गन्ना और बाँस। गन्ना और बाँस भी एक तरह की घास है। बाँस एक विशेष प्रकार की घास है जो एक वर्ष से भी अधिक समय तक सूखती नहीं है। लिखिए। कुछ ऐसी जड़ी बूटियों के नाम लिखिए जिन्हें आपने देखा है। ये भी लिखिए कि आपने उन्हें कहाँ देखा है। लताएँ और बेलें। देखो, इस बड़े से पेड़ के चारों ओर एक लता लिपटी हुई है, राज ने प्रसन्नता से कहा। गोपू ने सहमति जताई। वाह, मेरे दोस्त, जॉर्ज के घर में भी मनी प्लांट का एक पौधा है। मैं ये देखकर बहुत आश्चर्यचकित हो गया कि वो ऊपर की ओर कैसे बढ़ रहा है। ऐसे लगता है जैसे ये धीरे धीरे दीवार पर चढ़ रहा है। पृष्ठ संख्या तिरपन। सिम्मी ने बताया, मनी प्लांट का तना भी बहुत ही लंबा और पतला होता है। ये अपने आप खड़ा नहीं हो सकता। यदि इसे ऊपर जाने के लिए कोई सहारा नहीं मिलता तो ये धरती पर ही फैलकर बढ़ने लगता है। कद्दू का पौधा भी बेल ही होता है। मैंने इसके तने को धरती पर फैलते हुए देखा है, राज ने बताया। यहाँ पर एक गमले में और मिट्टी में मनी प्लांट के दो पौधे हैं। लताओं और बेलों के तने पतले और लचीले होते हैं। लताएँ अन्य पौधों का सहारा लेकर ऊपर चढ़ती हैं और बढ़ती हैं। बेलें धरती पर ही बढ़ती हैं। कुछ लताएँ जिस पौधे का सहारा लेकर चढ़ती हैं, उसी से अपना भोजन भी लेती हैं। लताएँ। पृष्ठ के निचले भाग में कुछ लताएँ और बेलों के चित्र हैं। इनके नाम हैं मनी प्लांट, चमेली, लौकी, बेलें, तरबूज, कद्दू। पृष्ठ संख्या चौवन। सोचिए और बूझिए, आप इसे अपनी भाषा में क्या कहते हैं? ये एक बेल है या लता? यहाँ पर एक चित्र है, इसके नीचे लिखा है चिंचिडा।
लिखिए। कुछ लताओं या बेलों के नाम लिखिए जिन्हें आपने देखा है। ये भी लिखिए कि आपने उन्हें कहाँ देखा है। क्या उनमें से कोई इन चित्रों में भी है? इनके नाम अपनी भाषा में लिखिए। यहाँ दिए गए पौधों के नाम अपनी भाषा में बताइए। ये भी बताइए कि ये पेड़, झाड़ी, लता या बेल में से क्या हैं। यहाँ पर एक तालिका है। तालिका के तीन भाग हैं। पहले भाग में लिखा है गेंदा और उसके नीचे लिखा है तेलुगु में बांथी। दूसरे भाग में लिखा है नीम और उसके नीचे लिखा है कन्नड़ में बेवगिडा और तीसरे भाग में लिखा है जुजुबे या बेर और उसके नीचे लिखा है मणिपुरी में बोरोई। अब आपको ये बताना है कि ये पेड़, झाड़ी, लता या बेल में से क्या हैं। गतिविधि एक, अपने विद्यालय या विद्यालय के पास ही किसी पेड़ या झाड़ी के सामने दो दो या चार चार के समूह में खड़े हों। अब अपने आसपास जहाँ तक देख सकते हैं, वहाँ तक देखने की कोशिश कीजिए। अपने पैरों के पास भी देखना ना भूलें। आप कितनी तरह के पेड़ पौधे, झाड़ियाँ, जड़ी बूटियाँ, घास, बेलें और लताएँ देख सके। शिक्षक संकेत, स्थानीय पौधों के नाम स्थानीय भाषा में भी बताएँ। बच्चों को वास्तविक लताएँ एवं बेलें दिखाते हुए उनमें अंतर स्पष्ट करें। ये चर्चा करवाई जा सकती है कि क्या कद्दू, तरबूज और खरबूजे की बेलें भी लताएँ हो सकती हैं। बच्चों को विचार विमर्श करने दें। पृष्ठ संख्या पचपन। गतिविधि दो, पौधे से मित्रता। कोई एक पौधा चुनिए। ये पौधा मोटे तने वाली कोई झाड़ी या पेड़ हो सकता है जिससे आप मित्रता करना चाहते हैं। इसे आप स्वयं या अपने सहपाठियों के समूह में कर सकते हैं। अपने चुने हुए पौधे का नाम रखिए, जैसे आप अपने पालतू जानवर का नाम रखते हैं। अब अपने मित्र पेड़ या पौधे में प्रतिदिन पानी देकर इसकी देखभाल कीजिए। एक मित्र की तरह इसकी रक्षा कीजिए। अपने मित्र पौधे की पत्तियों, फूलों और फलों को ध्यान से देखिए। अवलोकन कीजिए कि आपके मित्र पौधे पर पत्तों, फूलों की संख्या अधिक है, कम है या बिल्कुल नहीं है।
अपने अवलोकन को यहाँ दी गई तालिका में लिखिए। अवलोकन का समय और दिनांक, रिक्त स्थान। महीना, रिक्त स्थान। अवलोकन अंकित किए जाने के दिन का मौसम, रिक्त स्थान। जितनी बार संभव हो सके अपने मित्र पौधे के पास जाइए और इसे ध्यानपूर्वक देखिए। पृष्ठ के निचले भाग में पाँच चित्र हैं। ये बादल, सूर्य, वर्षा, वायु और ओले के चित्र हैं। पृष्ठ संख्या छप्पन। अब आपने जो देखा, उसे तालिका में भरिए। यहाँ पर एक तालिका है। तालिका के पाँच भाग हैं। तालिका के ऊपर लिखा है, पौधे के भाग, उसके बाद उनकी संख्या अधिक, कम या बिल्कुल नहीं, फिर रंग, उसके बाद आकृति लिखिए या चित्र बनाइए और आखिर में कुछ अन्य बातें जो आपने देखी। पौधे के भाग के नीचे लिखा है पत्तियाँ, फूल, फल। अब आप इस तालिका में उनकी संख्या, रंग, आकृति और कुछ अन्य बातें जो आपने देखी हैं, वो लिखनी है। गतिविधि तीन। क्या आपको पौधे पर नई पत्तियाँ दिखीं? क्या पत्तियों के बड़े होने के साथ उनके रंग में कोई बदलाव आया? क्या पुरानी भूरे रंग की पत्तियाँ धरती पर गिर जाती हैं? क्या आपको पौधे पर कोई फूल या फल दिखा? आपने और क्या-क्या बातें देखी? अपने अवलोकन को लिखिए। लिखिए। अपने पौधे के बारे में कॉपी में लिखिए। सभी पौधों की पत्तियाँ अलग-अलग रंगों, आकृतियों एवं आकारों की होती हैं। इस पृष्ठ के निचले हिस्से में चार अलग-अलग तरह की पत्तियों का चित्र है। ये पत्तियाँ हैं पीपल, आम, कमल और खेजड़ी की। पृष्ठ संख्या सत्तावन। गतिविधि चार। आइए कुछ और भी पता करें। अपने आसपास के परिवेश में पत्तों को देखिए। अपनी कॉपी में उन पत्तों के चित्र बनाकर रंग भरिए और उनके नाम लिखिए। अपनी कक्षा में किसी मित्र को उन पत्तों के रंग, आकार, आकृति, सतह और गंध के विषय में बताइए। ये गतिविधि करने के बाद हम पत्तों के बारे में क्या कह सकते हैं? सभी पत्तों की गंध अलग-अलग होती है। मैंने ये पाया कि तुलसी, धनिया, मीठा नीम, पुदीना और लेमन ग्रास सबकी गंध अलग-अलग है। राज ने सिमी को बताया।
सिमी ने राज से पूछा, क्या तुमने कभी आम के पत्ते को मसलकर सूंघा है? मुझे ये गंध बहुत अच्छी लगती है। राज ने कहा, इस बातचीत से मुझे आम की प्यारी सी खुशबू याद आ गई। मेरा भाई देख नहीं सकता, लेकिन अपने आसपास आम, अनानास, कटहल, अमरूद और जामुन जैसे फलों को सूंघकर जल्दी से पहचान लेता है। गतिविधि पाँच। अपनी आँखों पर पट्टी बांधिए, फिर आपका एक मित्र आपके बिल्कुल पास कोई फल लाएगा। आप अपनी बंद आँखों से कितनी दूर से फल को उसकी खुशबू से पहचान सकते हैं। अब कटे हुए फल के टुकड़ों से इसी गतिविधि को दोहराइए। क्या साबुत फल की अपेक्षा कटे हुए फल को पहचान पाना आसान था? आप किस फल को अधिक दूरी से पहचान पाए? ये गतिविधि घर में भी कीजिए। इस पृष्ठ पर राज के भाई का चित्र है। राज का भाई फलों को सूंघकर उन्हें पहचानने की कोशिश कर रहा है। पृष्ठ संख्या अट्ठावन। पौधों के भाग। पौधों के बारे में जानते समय हमने उनके विभिन्न भागों जैसे जड़, तना, पत्ती, फूल, फल और बीज का उपयोग किया। आइए अब हम एक टमाटर के पौधे के चित्र में उसके विभिन्न भागों को ध्यान से देखें। पौधे के कौन-कौन से भाग हैं? यहाँ दिए गए चित्र में पौधे के भागों के सामने उनके नाम लिखिए। इस पृष्ठ के निचले भाग में एक टमाटर के पौधे का चित्र है, जिसके नीचे लिखा है टमाटर का पौधा, और उसके भाग यहाँ दिए गए हैं। ये भाग हैं तना, जड़, फूल, पत्ती, फल और बीज। पृष्ठ संख्या उनसठ, गतिविधि छह, छाल के बारे में जानना। किसी पेड़ की छाल को ध्यान से देखिए और स्पर्श कीजिए। क्या आपको इस पर कोई जीव, कीट या पौधे दिखाई दिए? एक कागज लेकर उसे छाल पर रखिए और दबाइए। रंग या पेंसिल से इस पर बाएँ से दाएँ की तरफ बार-बार रगड़िए। देखिए इस पर क्या बन गया। कागज के दूसरी तरफ अपने पेड़ का नाम लिखिए। अब अपने सभी मित्रों के कागज इकट्ठे कीजिए और देखिए कि क्या इस छाल के छापे से पेड़ की पहचान कर सकते हैं। छाल का छापा लेते समय क्या आपने अपने पेड़ पर किसी अन्य जीव जंतु, पक्षी या कीट को देखा? वो क्या कर रहे थे? क्या आप जानते हैं? गन्ने के तने से गुड़ बनाया जाता है। बाँस सबसे बड़ी घास है। मिजोरम में पाया जाने वाला फूल रेफ्लोशिया सबसे बड़ा फूल है और ये एक छाते जितना बड़ा होता है।
पृष्ठ के निचले भाग में रेफ्लोशिया के फूल का चित्र है और उसके पास एक लड़की खड़ी है जो उस फूल को बड़े ही ध्यान से देख रही है। इस पृष्ठ के ऊपरी भाग में एक लड़की का चित्र है जो पेड़ के तने पर कागज़ रखकर पेंसिल से उसकी छाप ले रही है। पृष्ठ संख्या साठ। आइए मंथन करें। क, चर्चा कीजिए। एक, यदि पेड़ पौधे न होते तो क्या होता? दो, पेड़ पौधों के बढ़ने में जड़ किस तरह से सहायता करती है? तीन, पेड़ के लिए तना क्या कार्य करता है? ख, लिखिए। एक, आपने अपने विद्यालय के बगीचे, पार्क या घर के आसपास बहुत सारे पेड़ पौधे देखे होंगे। उनके नामों की सूची बनाइए और पहचानिए कि वो क्या हैं। पेड़, झाड़ी, जड़ी बूटी, घास, बेल या लता। दो, पौधे के किस विशेष भाग से आप उसे पहचान पाए? तीन, अपने सबसे प्रिय पेड़ के बारे में लिखिए। ये आपका सबसे प्रिय पेड़ क्यों है? ग, चित्र बनाइए। आपने अपने आसपास के परिवेश में तरह-तरह की पत्तियाँ देखी हैं, उनके चित्र बनाइए। इस पृष्ठ के निचले भाग में एक रिक्त स्थान है। यहाँ पर आपने उन्हीं पत्तियों का चित्र बनाना है जो आपने अपने आसपास के परिवेश में देखी हों। पृष्ठ संख्या इकसठ। घ, रंगोली बनाइए। धरती पर गिरी हुई पत्तियों और फूलों को इकट्ठा कीजिए, उन्हें अलग-अलग तरह से सजाकर रंगोली बनाइए। आप इन पत्तियों से अलग-अलग पशु पक्षियों की आकृतियाँ भी बना सकते हैं। इस पृष्ठ के निचले भाग में पत्तियों से बनाए गए कुछ पशु और पक्षियों के चित्र हैं और उनके नीचे लिखा है, पत्तियों का चिड़ियाघर। अभी आप सुन रहे थे कक्षा-3 की पर्यावरण अध्ययन की ध्वनि पाठ्यपुस्तक हमारा अद्भुत संसार। वाचन स्वर प्रवीण शर्मा, ध्वनियांकन मंजू कुमारी, निर्माण सहयोग कुसुमलता, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.